हाय फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और आइए बनाते हैं मूली और गाजर का बहुत ही चटपटा सा अचार। और ये बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, कोई भी इसे बना सकता है। इसके लिए मैंने क्या किया है, मूली और गाजर को और साथ में हरी मिर्च को अच्छे से वॉश कर लिया है और वॉश करके इसको पतले पतले पीसेस में कट कर लिया है। और अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई गरम करेंगे और उसके अंदर मैं डाल रही हूँ सरसों के दाने, दो चम्मच काली सरसों के दाने। अगर आपके पास काला सरसों नहीं है तो आप इसके अंदर पीला सरसों भी डाल सकते हैं, इससे अचार का कलर ज़्यादा अच्छा आता है। मेरे पास नहीं था पीला सरसों, इसलिए मैंने काला डाला। अब मैं डाल रही हूँ एक चम्मच राई के दाने। राई अचार में ज़रूर डालें, इससे स्लाइट खट्टापन आता है और अचार बहुत टेस्टी लगता है। इसको हल्का सा हम रोस्ट कर रहे हैं, क्योंकि सरसों को रोस्ट होने में टाइम लगता है, इसलिए सरसों को हम पहले डाल देंगे। और अब हम इसमें डाल रहे हैं धनिया। तो ये जो खड़ा धनिया है, ये मैंने दो टेबल स्पून डाला है। तो आप जो हमारा मसाले हैं ना, खड़े मसाले, इसका मेज़रमेंट अपने अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैंने हाफ चम्मच क्या किया है कि मेथी के दाने डाले हैं। मेथी थोड़ा कड़वा होता है तो हम इसको थोड़ा कम डालेंगे। तो मसाले अपने अनुसार कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। इसको हम रोस्ट कर रहे हैं। अब मैं डाल रही हूँ सौंफ। तो सौंफ भी मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। इसको भी हल्का सा रोस्ट करेंगे करीबन थर्टी सेकेंड के लिए। ये जो वीडियो बना रही हूँ मैं, तो जितना मैंने टाइम पीरियड वीडियो का है उतना ही रोस्ट किया है मैंने। अब मैंने काली मिर्च के दाने डाले हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा रोस्ट करेंगे तो मसाले कड़वे हो जाएँगे हमारे, तो बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना हमको मसालों को, राइट। तो अब ये भी हमारा रोस्ट हो गया है, आप देख सकते हो हल्का सा कलर चेंज हो गया और बहुत अच्छी खुशबू मेरे किचन में आ रही है इन मसालों की। तो अब मैं डालूँगी जीरा। तो एक चम्मच मैंने डाला है यहाँ पे जीरा, खड़ा जीरा। इसको भी हल्का सा रोस्ट करेंगे हम। ये देखिए, ये भी रोस्ट हो गया हमारा, जीरा भी रोस्ट हो गया। और अब हम क्या करेंगे ना, इसके अंदर हम डाल रहे हैं ajwain, लेकिन ध्यान ये रखना है कि ajwain डालने के पहले गैस को हम कर देंगे क्लोज, और क्लोज करने के बाद हम ajwain डालेंगे कि कढ़ाई इतनी गर्म होती है कि ajwain उसी में सिक जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इन सारे मसालों को हम एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसका एक दरदरा सा हम पाउडर बना लेंगे। ये आप देख सकते हो, दरदरा, फाइन फाइन पेस्ट मत बनाएं आप, सॉरी फाइन पाउडर मत बनाएं आप, क्योंकि मसाले में ना थोड़ा सा दरदरा पाउडर ही अच्छा लगता है। अब मैंने क्या किया, वापस से कढ़ाई रखा है गैस के ऊपर, कढ़ाई को ऑन करेंगे, मतलब सॉरी गैस को ऑन करेंगे और इसमें हम तेल डालेंगे। सरसों के तेल में अचार बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन अगर आपको सरसों का तेल नहीं पसंद तो आप रिफाइंड में बना सकते हो। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो उसमें क्या करेंगे, जो स्लिट किया था ना हमने आ, हरी मिर्च को, तो वो हम इसके अंदर डाल देंगे। आप देख सकते हैं हरी मिर्च को डाल दिया है और तेज हमारा जो है आंच बिल्कुल तेज है, गैस बिल्कुल हाई पे है। हम इसे स्लो नहीं करेंगे, अदरवाइज हमारी जो सब्जियां हम डाल रहे हैं ना वो गल जाएंगी।
हल्का सा इसको करीबन थर्टी सेकेंड तक ऐसे ही हम कढ़ाई में हल्का सा अलट पलट लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसके बाद मैं डालने वाली हूँ हींग का पाउडर। तो हींग ज़रूर डालें अचार में, इससे अचार का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है निकल कर। तो ये हम डालेंगे हींग पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो ये लाल मिर्च पाउडर हम डाल रहे हैं। लाल मिर्च पाउडर आप अपने अनुसार डाल सकते हैं, जितना तीखा आप पसंद करते हो आप उतना डाल सकते हो। मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। और अब मैं क्या करूँगी, कलर के लिए इसमें कश्मीरी मिर्च या देगी मिर्च पाउडर हम डालेंगे। तो इसमें मैंने भर के कश्मीरी मिर्च पाउडर डाला है। करीबन आप मान लीजिए कि दो स्पून, दो टेबल स्पून तो नहीं कह सकते हम, थोड़ा सा कम, मतलब डेढ़ टेबल स्पून के आसपास। और गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखेंगे और इसमें हम इन गाजर और मूलियों को डाल देंगे, क्योंकि अगर आप लो रखोगे ना तो क्या करेगा होगा ना, ये गाजर और मूली जो है ये पानी रिलीज़ कर देंगे, तो अचार हमारी अच्छी नहीं बनेगी। मतलब जो एक अचार कड़क सी बनती है ना, वैसी नहीं बनेगी, बहुत आ, मतलब बिल्कुल मुलायम सी हो जाएगी, वैसे अचार नहीं चाहिए हमें। तो हम क्या करेंगे, गैस को तेज ही रखेंगे। अब हम इसे अलट पलट लेंगे। फ्लेम हमारी तेज है, मतलब हाई फ्लेम पे हमारा गैस वो कढ़ाई है। और अब इसके अंदर हम हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा कलर अच्छा आ जाएगा। और अब मैं डाल रही हूँ amchur powder. तो मैंने amchur powder यहाँ पर डाला है, एक टेबल स्पून भर के amchur powder डाला है। अगर आपके पास amchur powder नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं या आप विनेगर भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें amchur powder डाला है। अब इसको अलट पलट लेंगे हम। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत आसानी से बन जाती है। और अब इसके अंदर वो जो मसाले हमने कूटे थे ना, आ, मतलब मिक्सी की में के जार में जो रोटेट किए थे, उन मसालों को डाल देंगे। तो हल्का सा जो कलर है ना और निखर के आएगा अगर आप पीला सरसों यूज़ करोगे तो। तो मेरे पास पीला सरसों नहीं था, इसलिए मैंने काला सरसों यूज़ किया। अब लास्ट में हम इसके अंदर नमक डालेंगे। ये देखिए, कढ़ाई थोड़ी छोटी है तो सामान इधर उधर बिखर जा रहा है। बस इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। ये आप देख लीजिए, मैं कढ़ाई को दूसरे साइड ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इसके ऊपर हम तड़का लगाएंगे। तड़का के लिए मैंने क्या किया है, तेल डाला है। तेल मैंने थोड़ा कम डाला है, आप और अच्छा ज़्यादा तेल डालोगे तो और अच्छा अचार बनेगा। तो अब क्या किया है ना कि तेल को गर्म कर दिया है और गैस के ऊपर से हटा दिया है। और हम गैस को करेंगे बंद। वापस से ट्रांसफ़र करूंगी मैं कढ़ाई को इधर, क्योंकि कैमरा में आप देखो कि आ, मैं क्या करने जा रही हूँ। और अब मैं क्या करूँगी ना, ये तेल हमारा अभी ल्यूकवार्म है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं है। और अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। तो तेल आप और भी ज़्यादा यूज़ कर सकते हो इस अचार में। और अब हम इसका तड़का लगा देंगे इसके अंदर। इससे क्या होगा ना, इसका कलर अचार का बहुत ही टेस्टी देखने में भी लगेगा और बहुत ही अच्छा कलर भी निखर निखर कर आएगा। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी ज़रूर बताइएगा खा करके आपको कैसी लगी। और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करिएगा और बताइएगा ज़रूर आगे आप कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं। तो mammasdhaba को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।